असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब खेरियत से होंगे आप सभी को अच्छा रखे आज मैं बनाने वाली हूँ शिबना मिर्च कीमा जो बहुत जायकेदार और टेस्टिर तैयार होगा और इसे हम नान रोटी से या घर की रोटी से भी खा सकते हैं तो केस्पता लोंग काली मिर्च हरीलाची दाल चेनी और जीरा जैसे ही तेल में अच्छे से चटक जाएंगे इसे खुश्बू अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसमें एट करेंगे हम यह छोटे साइज की प्याज है तो यह मैंने 6-7 प्याजों को इस तरीके से मोटा मोटा कट के लिया है आप तेल में हम जब तक कि से फ्राइब करेंगे सेफिए और इसे हम जादा डारक नहीं पकाना है तो देखिए हलका सा इसका कलर हो चुका है अब यहां एट कर देते हम लहसे नदरक का पेस्ट लहसे नदरक के पेस्ट को भी प्यास के साथ अच्छे से हम दो जनों के लिए बना रही हूं आप अगर जादा कॉंटिटी में बना रहा हूं तो आप अपने हिसाब से कीमा और शिमलमिर्च ले सकते हैं आप कीमे को हम अच्छे से तेल के साथ और अधरक लहसन के साथ पका लेंगे इस किसमिल खतम हो जाएगी इसके अंदर एड़ करें मैंने यहाँ इड़ किया है कलर के लिए इसमें हैट करेंगे हम हल्दी पाउडर आधा चमच तीखेपन के लिए जाएगा इसमें एक चमच पिसी हुई तीखी लाल मिर्च अब इन मसालों को अच्छे से हम बूलेंगे मसालों का कच्छपन अच्छे से हम निकाल देंगे और इसे हम कवर करके कुजर के लिए पकाएंगे तो यह मसाला तो अच्छे से बुन चुका है अब यहां अट कर देती हूं मैं साथ में ही टमाटर टमाटर से गोश्ट भी अच्छे से गल जाएगा और टमाटर भी सोफ्ट हो जाएंगे अब यहां कवर क और पियां कि ऄट आओ तक हम इसे भखत कर पकाएंगे तो यह कबर कर देते हैं और इसके गन्लेक का और पकने का इंत zag करते हैं तो देखेंगे किन और अच्छ हो झाये है अच्छ हो जाएं मसालो को breathing और देखिए यहां अच्छे से खुशक हो चुका है, मसाला अच्छे से भून चुका है, तेला लग हो चुका है, अच्छे से इसकी भूनाई हो चुकी है, अब यहां एट कर देते हैं शिमला मिर्च, शिमला मिर्च आप किसी तरीके से भी काट सकते हैं, मैंने थोड़ी मोट से डाल दूगे मैं अध्रक के लच्छे और इसे कवर करके करके कुछ अब Comes full of flame करके बजी से चला दुद दिया हें विए हैं और यहां डिखाती हूं मैं आपको देखिए अच्छे से भून हैं बस इतनी ही सिमला मिर्ज मुझे पका नहीं पकाऊंगी जादा अगर मैं पका दूंगी ने पकज़ाएंगा थोड़ खड़ी खड़ी ही पसंद आती है अब यहां एट कर देते हैं यहें हरी धनिया देल सारी हरी दनिया। डिह सारी यहां करें अब इन सब चीजों को अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेंगे और पिर आपको मैं इसकी प्लेटिंग करके दिखाऊंगी अब यह पक चुका है सिर्फ धोड़ी देरी मैं यहां कवर कर देते हैं और देखिए तयार हो चुका है यहां शिमला मिर्च कीमा कितना टेस्टी और कितना जायकेदार आप इस तरीके से बनाएं आपको यह तरीका बहुत पसंद आएगा है और इसे गानिश कर रही हुने उपड़ से अद्रक के लच्चों से गोश्ट की बहुत जादा टेस्टी और जायकेदार लगता है आप अपनी मर्जी के हिसाब से इसमें धनिया डालें हर्मिट डालें और अद्रक के लच्चे डालें आप डालके खा सकते हैं और यह मेरी रैसी भी आपको कैसे लगिए आप मुझे के मन करके जरूर बताएं मेरी ऐसी ही सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर दमाएं अप मुझे इन्स्टाग्राम फैस्बूख पर फोलो कर सकते हैं अपने कमेंट अपने राए महां दे सकते हैं और मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुकुरिया